हेलो दोस्तों, Aeshu study gyaan में आपका स्वागत है। आज हम करने वाले हैं सिरोही जिला दर्शन का भाग दो। दूसरे भाग में हम करेंगे सिरोही जिले के प्रमुख दर्शनीय स्थल। सिरोही जिले के दर्शनीय स्थलों के बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। हम राजस्थान के सभी जिलों के बारे में विस्तार से पढ़ते आ रहे हैं, तो वीडियो में बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए पढ़ते हैं हम सिरोही जिले के दर्शनीय स्थल या पर्यटन स्थल। सबसे पहले करेंगे हम माउंट आबू। माउंट आबू में अरावली की सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है। गुरु शिखर चोटी 1722 मीटर ऊंची है। माउंट आबू में मुख्य पर्यटन स्थल हैं। माउंट आबू में है दिलवाड़ा जैन मंदिर, सनसेट पॉइंट, नक्की झील, अर्बुदा देवी का मंदिर, अचलगढ़ दुर्ग, चौमुखा मंदिर, अचलेश्वर महादेव मंदिर, हनीमून पॉइंट, चंद्रावती नगरी, ट्रेवर्स टैंक, प्रजापति ईश्वरीय विश्वविद्यालय, ये सब माउंट आबू के पर्यटक स्थल हैं। अब आते हैं चंपा गुफा। यह गुफा नक्की झील के पास स्थित है। इस गुफा में स्वामी विवेकानंद 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को आए थे तथा कुछ दिन के लिए यहाँ ठहरे थे। अब हम पढ़ेंगे माउंट आबू के वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में। यह अभ्यारण्य राजस्थान का एकमात्र पहाड़ी पर स्थित अभ्यारण्य है, जो जंगली भालुओं, मुर्गों, यूब्लेफरिस जो सबसे सुंदर छिपकली है, एवं डिकिल पटेरा आबू एंसिस घास जो विश्व में एकमात्र यहीं पर पाई जाती है, के लिए ये अभ्यारण्य प्रसिद्ध है। वर्तमान में यह अभ्यारण्य की गिनती में नहीं आता है। ग्रीन मुनिया नाम की चिड़िया आबू पर्वत पर पाई जाती है। अब हम पढ़ेंगे पश्चिमी बनास नदी के बारे में। पश्चिमी बनास नदी का उद्गम सिरोही जिले के नया सानवरा गांव के निकट से होता है तथा यह सिरोही जिले से बहती हुई कच्छ के रण में जाके गिरती है। हम पढ़ेंगे सिरोही जिले के बसंतगढ़ दुर्ग के बारे में। इस दुर्ग का निर्माण महाराणा कुंभा के द्वारा सिरोही जिले के पिंडवाड़ा गांव में करवाया गया था। अब हम पढ़ेंगे सिरोही जिले के अचलगढ़ दुर्ग के बारे में। इस दुर्ग को आबू दुर्ग भी कहा जाता है। यह दुर्ग आबू पर्वत पर मंदाकिनी झील के किनारे स्थित है। इस दुर्ग का निर्माण परमार शासकों ने करवाया था। इस दुर्ग का पुनर्निर्माण चौदह सौ बावन ईस्वी में महाराणा कुंभा के द्वारा करवाया गया था। इस दुर्ग में अंकलेश्वर महादेव का मंदिर, सावन भादो झील, ओखारानी का महल आदि दर्शनीय स्थल भी स्थित हैं। गए सिरोही जिले के दर्शनीय स्थल के बारे में विस्तार से जानकारी।
तो लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।